नमस्कार दोस्तों, हमारे Online Tuition Adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों बहुत सारे दोस्तों का यह कमेंट रहता है और उनको ये चीज़ समझ में नहीं आता है कि सर ये जो चंद्र बिंदी है, जैसे कि यहाँ पे बहुत सारे शब्द में आप देखेंगे, जैसे यहाँ पे लिखा है यहाँ में, गांव, ठीक है, जहाँ, इस प्रकार के आप जो शब्द देख रहे हैं, जैसे बांटते, ठीक ना, तो इन सब शब्दों में आप जो इस प्रकार की जो matra आप देख रहे हैं, चंद्रमा के ऊपर जो बिंदी लगा है। दूसरा शब्द जो देखेंगे यहाँ पे लिखा है बंधन, तो यहाँ पर भी बिंदी लगा है, ब के ऊपर बिंदी लगा है। तो दोनों के उच्चारण में क्या अंतर होता है लिखते समय, पढ़ने में भी आ भी जाता है, तो लिखते समय हम लोग कैसे पहचान पाएंगे कि चंद्र बिंदु देना है कि बिंदी देना है। सबसे बड़ा कंफ्यूजन दोस्तों को इसमें रहता है। तो आज का यह स्टोरी बहुत मजेदार स्टोरी, बहुत मजेदार कहानी मैं आपके लिए लेकर आया हूं, जिसमें सबसे ज्यादा आपको इसी से रिलेटेड शब्द मिलने वाले हैं, चंद्र बिंदु और बिंदी से। जैसे देखेंगे यहाँ पर लिखा संकट, तो सा के ऊपर यह बिंदी दिया है। तो दोस्तों एक चीज समझिए, यहाँ पे ये जो बिंदी है, इस बिंदी को तीन तरीका से पढ़ा जाता है। कितने तरीका से? तीन तरीका से पढ़ा जाता है। एक आधा न के रूप में, एक आधा म के रूप में और आधा अण के रूप में। हाँ दोस्तों, ये बिंदी को तीन तरीका से पढ़ा जाता है और ये जो चंद्र बिंदु है इसको एक ही तरीका से पढ़ा जाता है और एक ही तरीका से लिखा जाता है। तो इसको कहाँ पे यूज किया जाता है और इसका कहाँ पे यूज किया जाता है, इसको हम लोग आगे थोड़ी सी कहानी को आगे बढ़ाने के बाद हम लोग इसको सीखेंगे ताकि और भी शब्द मिल पाए। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए हुए इस क्लास को हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों कि यदि आप इस चैनल पे, पे नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो दोस्तों बिल्कुल फ्री में आपको सभी क्लास मिलने वाला है। केवल चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है ताकि जब जब मेरा क्लास अपलोड होगा, रेगुलर शाम को क्लासेज अपलोड हो जाता है, तो आपके पास समय से पहुंचे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों यहां से हम लोग स्टार्ट करते हैं, पढ़ते हैं इस कहानी को। देखिए यहां पर लिखा है संकट में साथ देना, संकट में साथ देना। सही बात है दोस्तों, यदि आप किसी से जुड़े हुए हैं, किसी के संपर्क में हैं, या कोई आपका रिलेटिव है, या कोई दोस्त है, या जो भी हो, जान पहचान का हो या नहीं भी हो, यदि कोई संकट में पड़ा हो तो उसका साथ देना चाहिए, क्योंकि कहा गया है कि कर भला तो हो भला। आप भी किसी के साथ भला करेंगे तो आपके साथ भी होगा। हो सके कि तुरंत नहीं हो, समय पर होता है। ऐसा नहीं है कि आप किसी का मदद करें आपके साथ हमेशा गलत ही हो, ऐसा नहीं होता है, होता है। चलिए इस कहानी में सब कुछ मिलेगा, पढ़ते हैं हम लोग यहां से। यह कहानी एक गांव की है जहां लोग एक दूसरे के सहारे जीने का तरीका सीखते हैं। यह कहानी एक गांव की है जहां लोग एक दूसरे के सहारे जीने का तरीका सीखते हैं। सही बात है दोस्तों। गांव में लोग एक दूसरे से इतने बंधे हुए होते हैं, इतने जुड़े हुए होते हैं और इतने खुशी से, इतने मस्ती में रहते हैं कि मत पूछिए। शहर में तो मैंने देखा है, बहुत ही रहा भी है, शायद आप भी शहर से होंगे तो बुरा मत मानिएगा, ज्यादातर किसी को किसी से मतलब नहीं रहता है। ठीक है, चलिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं, फिर हम लोग बहुत सारा चीज सीखने वाले हैं। एक गांव था जहां लोगों के बीच में अनूठा एक बंधन था। यहाँ के लोग एक दूसरे के साथ मेहनत करते, सहायता करते और एक दूसरे के साथ खुशियों और दुखों को बांटते थे। इस गांव की कहानी बहुत ही अनोखी थी। इस गांव की कहानी बहुत ही अनोखी थी। एक बार गांव में एक नया आदमी आया। एक बार गांव में एक नया आदमी आया, उसका नाम राम था। उसका नाम क्या था? राम था। राम बहुत ही निराशाजनक हालात में आया था। वह एक छोटे से गांव में दूर रहते थे। वह एक छोटे से गांव में दूर रहते थे जहां उनका परिवार बीमारियों और तंगी में फंसा था।
उन्होंने सोचा कि वह इस गांव में आकर नए जीवन की कोशिश करेंगे। अब दोस्तों जो मैं जितना शुरुआत में बताया हूं अब उसको थोड़ा सा समझते हैं। सबसे पहले हम लोग समझेंगे बिंदी के बारे में, ठीक है। जैसे देखिए यहां पे लिखा तंगी, यहां पे लिखा फंसा, देखिए फंसा नहीं, देखिए ये थोड़ी सी गलत वर्ड लिख दिया है इसीलिए मैं रुका हुआ था। देखिए यहां पे ये ऐसे लिखेगा फंसा, फंसा, फंसा नहीं फंसा। तो बिंदी जो होता है या तो आधा न, आधा मा या अड़ा के रूप में यूज होता है, आधा अड़ा के रूप में। जैसे लिखा जाता है झंडा, देखिए ऐसे, या झंडा को आप झ के ऊपर बिंदी देकर भी लिख सकते हैं, ठीक है। दूसरा देखिए आप लिखते हैं खंभा, खूब ध्यान से देखिए, खंभा बिंदी देकर भी लिख देते हैं, या इसी खंभा को आधा म के रूप में भी लिख देते हैं, आधा म के रूप में भी लिख देते हैं। मैं स्पेशल वीडियो बनाया हूं इस पर, आगे मैं फिर बना भी दूंगा। तो ये है। और न का तो जहां पर भी ऐसे सिंपल दिख जाए जैसे तंग, बाकी मतलब देखिए इसका एक रूल, सिंपल रूल क्या याद रखना है ये समझिए कि यदि किसी अक्षर के ऊपर बिंदी हो, किसी अक्षर के ऊपर बिंदी हो और उस जिस अक्षर के ऊपर बिंदी है अगर उसके बाद उसके बाद अगर देखिए खूब ध्यान से देखिए, उसके बाद अगर ट, ठ, ड या ढ मिल जाए, ये चारों यानी किसका है, ट ठ ड का है, ट ठ ड मिल जाए तो इस बिंदी को अड़ा के रूप में पढ़ेंगे। खूब ध्यान से समझिए, क्योंकि ट ठ ड ढ अड़ा होता है तो इस बिंदी को हम लोग अड़ा के रूप में पढ़ेंगे, ठीक है। जैसे अगर लिखा रहे ऐसे झ और बिंदी देकर ऐसे, इसका मतलब है कि ड मिला मिला ना, तो यानी ये बिंदी अड़ा है, झंड पढ़ेंगे ऐसे, झंड, झंडा, अंडा। देखिए अंडा आप देखते होंगे ऐसे भी लिखा हुआ रहता है और अंडा को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, समझ रहे हैं ना। तो ये चीज समझ गए। दूसरा, यदि किसी अक्षर के ऊपर बिंदी दिखे और उसके बाद उस अक्षर के बाद यदि प, फ, ब या भ मिले, प फ ब मिले, तो इस बिंदी का अर्थ म के रूप में निकलेगा। कैसे? देखिए यहाँ पे पेन का कलर अलग ले लेते हैं।
जैसे ख के, ये भी उतना अच्छा से नहीं हुआ, चलिए रेड ही लेते हैं। जैसे ख के ऊपर बिंदी और ऐसे लिखा यानी भ मिला, इसका मतलब है कि ख के ख के ऊपर जो बिंदी है ना, म के रूप में उच्चारण होगा। खंभा, खंभा नहीं पढ़ेंगे, खंभा, खंभा, रंभा, चंपा। देखिए चंपा लिखा हुआ रहता है ऐसे, चंपा या चंपा आप ऐसे भी लिख सकते हैं। समझ रहे हैं ना मैं क्या बता रहा हूँ। बाकी सभी जगह ये दो को छोड़कर बाकी कहीं पर भी बिंदी को न के रूप में पढ़ा जाता है। बस ये तीन का तीन रूल है, न के रूप में पढ़ा जाता है। तो ये बिंदी का हो गया। इसका उच्चारण स्पष्ट आप समझ गए, जैसे तंग, कंस, ठीक है। अब देखिए ये जो चंद्र बिंदी है, चंद्र बिंदी, इस चंद्र बिंदी को दोस्तों इसका ध्वनि नाक से निकलता है। जैसे फांसी, हम लोग कैसे लिखते हैं फांसी, फा आ, देखिए आ, फा, फांसी। झांसी देखते होंगे ऐसे लिखा हुआ रहता है, झांसी नहीं पढ़ेंगे, झांसी, झा आ। गांव बोलकर देखिए, गांव, गांव, ठीक है ना, गांव, इस तरीके से लिखा रहता है। जहां, देखिए ऊपर पढ़े क्या, जहां, जा हाँ, ऐसे हाँ, जहां, जहां नहीं जहां बोलकर देखिए। तहां, देखिए तहां, ठीक है। वहां, आप कहानी में भी देख सकते हैं, सब कुछ मिल मिल रहा, आगे और भी मिलेगा। तो ये स्पष्ट आप सीख गए होंगे। चलिए तो फिर हम लोग आगे इस कहानी को बढ़ाते हैं कि जो गांव में रहते थे, ठीक है ना, वह एक छोटे से गांव में दूर रहते थे, जहां उनका परिवार बीमारियों और तंगी में फंसा था। उन्होंने सोचा कि वह इस गांव में आकर नए जीवन की कोशिश करेंगे। चलिए यहां से पढ़ते हैं। राम गांव में आकर एक आदर्श बनने के लिए प्रयास करने लगे। राम जो थे गांव में आकर एक आदर्श बनने के लिए प्रयास करने लगे। वे हर काम में मेहनत करते, दूसरों की सहायता करते और सबके लिए प्रेरणा स्रोत बन गए और सबके लिए प्रेरणा स्रोत बन गए। दूसरे लोगों की खुशियों और दुखों में भी वे सहभागी रहते। दूसरों लोगों के खुशियों और दुखों में भी वे सहभागी रहते।
एक बार गांव में दुख का समय भी आया। एक बार गांव में बड़ा दुख का समय भी आया जब गांव के मुखिया का बेटा अचानक बीमार पड़ गया। जब गांव के मुखिया का बेटा अचानक बीमार पड़ गया, उसकी स्थिति गंभीर थी। उसकी स्थिति कैसी थी? गंभीर थी। और उसके परिवार को इलाज के लिए पैसों की आवश्यकता थी, लेकिन गरीबी के कारण परिवार के पास इतनी धनराशि नहीं थी। लेकिन गरीबी के कारण परिवार के पास इतनी धनराशि नहीं थी। जब राम ने इसे सुना, उन्होंने से अपनी सभी बचत की राशि का उपयोग करके परिवार की मदद की। वे नहीं चाहते थे कि इस दुखी परिवार को किसी भी हमारी तरह जूझना पड़े, माने किसी को भी हमारी तरह जुड़ना जूझना पड़े, परेशान होना पड़े। उन्होंने बचत की राशि के साथ साथ दूसरे गांव वालों को भी अपील की और उन्होंने भी उस परिवार की सहायता की। उन्होंने भी उस परिवार की सहायता की। ठीक है। इस आपातकाल में गांव वालों ने एक बड़ी टीम बना ली। सभी ने मेहनत करके और अपने संगठन के साथ मिलकर इलाज के लिए पैसे इकट्ठा किए। थोड़े समय के बाद बेटे का इलाज हुआ और वह पूरी तरह स्वस्थ हो गया और वह पूरी तरह स्वस्थ भी हो गया। इस घटना के बाद गांव वालों के मदद करने के इरादे एक दूसरे के साथ और भी मजबूत हो गए। यह उनकी सद्भावना, नेकी और सामर्थ्य का परिणाम था। वे सभी ने समझा कि दूसरों की मदद करके ही हमारा असली लक्ष्य पूरा होगा।
असली लक्ष्य जो है पूरा होगा। यहाँ पे दोस्तों लिखा लक्ष्य, तो देखिए च छ का भी छ होता है, च छ, ये सिंपल छ है और ये संयुक्त छ है, ये छ संयुक्त छ है जो आधा क और मूर्धन्य श के मिलने से बना है। इसके उच्चारण में देखिए क का उच्चारण होगा, लक्ष्य, लक्ष्य होगा, देखिएगा बोलकर देखिए, ठीक है। तो गांव अब एक परिवार की तरह था जहां हर कोई एक दूसरे का सहारा था। यहाँ के लोग अपनी खुशियों और दुखों को साझा करते, एक दूसरे की मदद करते और अपने संघर्षों को साथ में झेलते थे। वे सब मिलकर इस दुनिया में एक सुंदर और समृद्ध जीवन जीने का तरीका सीख गए। समृद्ध जीवन जीने का तरीका सीख गए। देखिए यहां पर लिखा समृद्ध, स म में री की मात्रा और देखिए आधा द और ध है। इसको आप देखते होंगे कहीं पे ऐसे भी लिखा हुआ, ठीक ना, तो इस तरीका से भी ये लिखा जाता है समृद्ध है। तो इस तरीका से वह गांव जो था वे परिवार के रूप में रहने लगे और वे सब मिलकर इस दुनिया में एक सुंदर और समृद्ध जीवन जीने का तरीका सीख गए। तो दोस्तों कहीं पर भी किसी के साथ भी आप जुड़े हैं तो एक दूसरे का मदद करना चाहिए, संकट में साथ देनी चाहिए। तो दोस्तों यह कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार हैं या पुराने हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज क्लास में एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।